सब्सक्राइब करें हमारे जिनल में घरम आर्ट क्रेशन क्लासेश और साथ में बेल आइकन पर जो क्लिक करें ताकि आपको हमारे सब वीडियो के नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले हलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं डबल फ्रूट पास्केट विद चूमर तो दखे फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए हमको चाहिए Red कली की कोड, White कली की कोड, Beats, Bells, Lighter, Caesar, Two Round-Shape की रिंग सेवे इंच की, Two Round-Shape की रिंग 5 इंच की तो चाहिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इसे किस तरीके से बनाएंगे देखे फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए हाँ पर हम सबसे पहले स्टार्टिंग में कोड्स को लेंगे जिसमें हम 4 रेड कले की कोड और 4 वाइड कले की कोड को यूज करेंगे और इन सभी कोड की साइज से 4 मीटर देखे सभी कोड को इस तरह के से एक साथ रख कर फिर एक्स्ट्रा की कोड हम लेंगे जिसकी साइज से 1.5 मीटर यह एक्स्ट्रा की एक रेड कले की कोड जिसकी साइज 1.5 मीटर है उसको हम यह सभी कोड के नीचे रखेंगे फिर नीचे रखने के बात हम यहाँ पर सिंपल पेस्क नोट को बनाना स्टार्ट करेंगे और यह सिंपल पेस्क नोट बनाने का तरीका इस तरीके से है कि जो left hand side वाली code रहेंगे उससे हम right hand side की और से निकालेंगे और right hand side वाली code को left hand side की और से निकालेंगे तो एसा हमको continue करते जाना है और तब चाकर ये node इसमें बन पाएंगे तो देखी friends मैं आपको तरिका बताया कि किस तरीके से simple basic node बनाई जाती है और जिस तरीके से अभी हमें simple basic node बनाई रहे है तो वेसे ही हमको कम से कम ऐसा 10 to 11 times इसी तरीके से continuous ये node को बनाई तो तब चाकर देखें जो जितनी भी अंदर की code से वो आपस में जोइन हो पाएंगे और ये node बनाई जाने के बाद अब हम इसे फोल्ड कर देंगे और इस तरह किसे फोल्ड करने के बाद जो बच्ची भी code थी last end वाली code उससे हम Caesar की help से कट करके लाइड़ की अलस से stick कर देंगे तो इससे हमारी सभी code आपस में join भी हो जाएंगी और friends आप हमने एक ही side की code को कट करके stick कर रहे हैं दूसरी side की code अभी बाकी है तो देखें जो दूसरी side की code बाकी थी उससे अब हम use करेंगे इसे इस तरीके से कोल कोल राउंड बाय राउंड खुमाने में ताकि अच्छी तरीके से सभी code आपस में join हो जाएं इसे लिए हापर हम राउंड बाय राउंड करके ये code को खुमाते जाएंगे और ऐसा हम कम से कम eight to nine times करेंगे आप चाहें तो इसे और भी बढ़ा सकते हैं जितनी भी code आपक सकते हैं अब देखें हापर हमने इस तरह से घुमाने के बाद जो दिए इसकी code बच्ची थी उसे हमने कट करके लाइट अगाल से श्ट्क काया दिया है र अब हम हमारे डिसाइन को बनाएंगे और इस डिसाइन को बनाने के लिए हापर हम सब से पहले फोर गोड लेंगे औ और दो कोड ररेड कली के कोर्ट है. अब ये फोर कोड़ टोटल हो जाने के बाथ, हम सिंपल बैसे की की नोट को बना रहे हैं, लेकिन हमको इस पात का ध्यान देना है, कि जहांपर अजो हम ये नोट को बना रहे हैं, वो रेड कली की नोट समें भी बन पाएं, और ये रेट कल की नोट्स में बन पाने के लिए हमको सेंटर में दो वाइट कल की कोड को एज रखना पड़ेंगा उसे हम घुमाएंगे नहीं लेकिन जो साइट की एक एक रेट कल की कोड है जो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की एक रेट कल की कोड है उसे ह जो रेच गले की नोड हैं वो नहीं बन पाएंगे इसलिए इस बात आपको ध्यान देना है कि स्रफ उसे रेच क्ली की कोड की हेल्प से हमको यह नोड को बनाना है और जिसा मैंने आपको पहले तरीका बताया था कि left hand side वारी code को right hand side के उसे निकालेंगे और right hand side वारी code को left hand side के उसे निकालेंगे तो वही तरीका यूज़ करके हमने simple pesknot को बनाया है देखें आपर हमने 15 to 16 टाइम से simple pesknot को बना लिया है और अब हमने इसके पात जो रेट कले की code थी वो दोनों को join करने के लिए हमने यहाँ पर एक काटा बीट्स को use करा है और हमने यह blue कले की काटा बीट्स को use करा है और इससे हमने center में attach किया है और साथ में हमने इस पात का ध्यान रखा है कि सिर्फ उसे दो रेट कले की code को ही लेकर हमने इस काटा बीट्स को उसमें रखा है और इस side की एक वाइट कले की code है उसके help से हाँ पर हम नोट्स को बनाएंगे तो देखिए जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि रेट कले की नोट्स बनाने के लिए शाइड में रेट कले की code होनी चाहिए तो उसकी help से रेट कले की code नोडोट को रखा है और सेंटर में रेट कले की code को रख़ए लेकर इस तरहरें से यह वाइड कली की नोडोट्स बनाने के लिए और साथ में दिखे फ्रेंड से white के लिए notes को बनाने का तरीका इस तरीके से हैं कि हमने जैसे पहले simple basic notes को बनाने के लिए दोनों ही sides से निकालते थे लेकिन ये notes को बनाने के लिए हम सिर्फ वसी एक ही side से ही ये code को निकालते जाएंगे तो दिखे जैसे हमने left hand side से start करा तो हम continuous left hand side से कोड को निकालेंगे तो एक ही side से use करेंगे तो तब जगर ये spiral shape में ये white girl के notes बन पाएंगी अब देखे friends यहापर हमने ये notes बना लिए और ये notes हमने कम से कम four times बनाई हैं तो आप इस तरह के से अंदाजा इसका यूज कर सकते हैं कि हमने इतनी size ये notes के बनाई हैं अब ये notes बन जाने के पाद हम seven inch की round shape की ring लेंगे और उसे हम इन सभी कोड में attach करेंगे और इसा attach करने के तरिका इस तरह के से हैं कि seven inch की round shape की ring को हम सभी कोड के उपर रखेंगे फिर नीची से कोड को लेंगे और ये ring के उपर से two times निकालेंगे और इसा हमको one by one करके करना है नीची से के कोड को लेती जाना है और ये ring के उपर से two times निकालते जाना है तो तब जाकर ये रिंग इन सभी कोड में अटेज हो पाएंगी देखे हमने इस सभी कोड को इस रिंग में अटेज कर दिया है अब हम इसके बाड टोटल फॉटी एट वाई चलेकी कोड लेंगे और इस सभी बाड फॉटी एट वाई कलकी कोड की साईस है वन अजाफ मूईटर में तो अब देखे हम ये सभी कोड को ये जो ओड़ी पार्ट से वह फोर पार्ट में हम अटेज करेंगे आप देख सकते हमने यह four parts जो gap है वहाँ पर हमको यह coat को attach करते जाना है तो देखे हम यहाँ पर एक ही part में total 12 coats attach करेंगे फिर इसी तरीके से बाकी के जो three parts रहेंगे उसमें भी हम 12 12 coats को attach करेंगे तो इस तरीके से four parts में 12 12 coats को attach कर देने से हमारी total 48 coats हो जाएगे देखें यहाँ पर हमने one two three four five six seven eight nine ten eleven यहाँ पर हम 12 वाली code को attach करेंगे तो देखें जो white girl की codes आप देख रहें वह हमारी उपर की जो codes जो हमने notes बनाई थी उसकी ही code से वह इसलिए हम उसे include नहीं करेंगे हम एक्स्ट्रा में code लेंगे और यहाँ पर हम यह दो code ले रहें 12 वाली code के लिए तो देखें यह 12 वाली code के लिए हम दो code इसलिए ले रहें क्योंकि यह notes के अंदर से हमको code को निकालना पड़ेंगा इसलिए हमने इसी तरीके से बस one time ही एक code को निकाला है और फिर से ऐसे ही करके हमने दूसरी code को भी निकाल लिया है तो इससे हमारी 12 वाली code हो जाएंगी और इसे यह जो हमने दो code अटेच करिये उसे हम अलग अलग नहीं किनेंगे इससे एक ही किनेंगे इट मींस यह सिर्फ उसे 12 वाली code है क्योंकि यह जो हमने इसलिए अटेच किया थाकि यह notes बन पाएं और यह convert करने के लिए कि नीचे यह 4 code बन पाएं इसलिए हमने यह एक एक code को use करा है इसे आप अलग अलग ना गिनें कि यह 12 औ 13 वाली code है ऐसा नहीं है सिर्फ उसे हम इसे 12 वाली code ही किनेंगे और ऐसा हम हर एक side में करेंगे जिसे हमने अभी करा है वैसे हम 3 हुई side में करेंगे और देखे friends सभी side में codes को attach करतेने के पात हम यहाँ पर simple basic knot को line by line करके बनाते जाएंगे और इस simple basic knot को बनाने के लिए हमको four code use करना पड़ता है इसलिए हम सबसे पहले four code लेंगे four code की help से center में दो code को address रखेंगे फिर जिस side वाली एक एक left hand side और right hand side की code है उसे ही हम घुमाएंगे जो left hand side वाली रहेंगे उसे right hand side के और से निकालेंगे और right hand side वाली code को left hand side के और से निकालेंगे तो ऐसा हमको सिर्फ उसे two time ही करना है और तब जाकर ये एक note बन पाएंगे और अब हम यही note को पूरे ही round में बनाते जाएंगे देखें जो हमने right hand side की code में ये notes बना है उसके four code को हमको continue एसे ही notes बना रहे है और नीचे वाली basket तक हम इसी तरीके से ये four parts में हम ये notes को आगे continue करेंगे तो ये spiral shape वाली notes हम continuous बनाते जाएंगे second वाली देखें हमने पूरे round में ये one line notes की बनाई है अब हम second line notes के बनाने के लिए सबसे पहले second line में kata beads को attach करेंगे तो देखें जो दो उपर की simple best note है उसकी हम एक एक code लेंगे और एक code लेका इस तरीक से दो code हो जाएंगे वो दो code में एक kata beads को attach करेंगे फिर ये kata beads को attach कर देने के बाद side की एक code लेंगे और फिर हम वो एक code की help से two times simple best note को बनाएंगे तो इस तरह के से हमको एक kata beads को attach करना है और फिर उसके नीचे simple best note को बनाना है तो देखें आप जो हम ये beads को attach कर रहे है वो हम ठीक ऊपर की जो दो notes से उसके ठीक नीचे sende की ओर हम ये beads को attach कर रहे है और मैंने आपको जिस तरह कैसे तरीका बता है beads को attach करने का और notes को बनाने का बस वही तरीका use किया है हमने इसे बनाने के लिए अब हम beads को attach कर देंगे पूरी ही round में और देखे आप देख सकते हमने पूरी round में कर दिया है इस attach और notes पर बना लिया है अब हम फिर से third or fourth line ये notes की बनाएंगे और third or fourth line ये notes की बनाने के लिए भी हम same वही तरीका use करेंगे जिसमेन आपको पहले बताया है तो देखे friends आप देख सकते हमने जो ये four parts बनाया थे जहापर हमने रेट कल की quotes में notes को बनाया था spiral shape में उसकी four quotes को हमने ये notes बनाने में include नहीं करा है ये जो basket हम बना रहे हैं उसमें ये four quotes को हमने include नहीं करा है अब देखे हाँ भले हमने इसे attach जरूर किया है लेकिन हमने ये basket बनाने में इसकी quote को use नहीं करा है और हमने इस सब्सक्राइब कर दिया है तो आपको इस पाद का ध्यान देना है कि ये जो हम four quotes को हमने छोड़ी है four parts की उससे हमने basket बनाने में use नहीं करना है उससे हम आगे continue करेंगे और second बास्केट में attach कर देगे कि देखे फ्रेंड्स आपर हमने टोटा सिक्स लाइन ये सिंपल बैसक नोट के बना ली है अब ये टोटा सिक्स लाइन सिंपल बैसक नोट के बन जाने के बाद हम five inch की round shape के ring लेंगे और अब हम ये five inch की round shape के ring को इस सभी कोड में attach कर देगे और इस आटेच करने का तरिका इस तरह कैसे है कि देखे हम सभी कोड को नीचे रखेंगे और ring को ऊपर रखेंगे फिर उसके बाद जो नीचे वाली कोड है उसे ring के ऊपर से सिर्फ उससे one time ही निकालेंगे तो आपको इस बात का clearly ध्यान देना है कि हमको इससे two times नहीं निक कालना है क्योंकि हाँ पर जो है कोड ज्यादा हो चुकी है और सभी कोड इस पर two times नहीं आ सकती है क्योंकि हमने ring छोटी लिए और जो उपर वाली रिंग थी उसके size बड़ी थी और अभी हमने जो नीचे वाली रिंग लिए उसके size छोटी है तो सभी कोड को एड़स्ट करन दिंग में आभी पै पत्क यु़ ना दो देखे फ्रेंट अभी कोड को कोड करेंसे के पाद अब यहां पर ayakow TW छोड़ देंगे फिर एसा ही हमको पूरे ही राउंड में करना है और देखे यहाँ पर हमने हाथ में जितनी भी कोड को लिया है उसे हम इसे पूरा कवर करतेंगे इट मिन्स हम इन सभी कोड को जॉइन करतेंगे और जो एके कोड हमने छोड़ी है उसे हम बात में जूमर बनाने में यूज करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर हमने पास्केट जूमर के डिजैन इसमें बनाई है अब देखें जो हमने सभी कोड हाथ में लिये उन सभी कोड को जॉइन करने के लिए सबसे बड़ी वाली कोड लेंगे और उससे हम ब्राउन पाय राउन करके खुमाते जाएंगे तो ठीक यहाँ जेए टेकर जाएंगे उसे हम कट करके लाएंगे इसे इसे स्टिक कर देंगे अब हम यह जो हमारे जितिन भी कोड बच चुकी है उसे हम अच्छी तरीके से टाइट ली एक पाख़ीट लेंगे क्योंकि ज़िए पासकेट बनाना हो टाइटली बनाना है और एक परफिक्ट शेप में बनाना है तो इस पात का ध्यान दीजी कि जब हम लाइट अकी बेल्स को तो लेंगे तो एक कोड में एक बेल्स को लेंगे और साइट वाली कोड लेकर लाइट आइकल से तोने ही कोड को स्टिक कर देंगे इससे हमारा बेल्स इसमें अच्छी तरीके से अटेच हो जाएंगा तो देखिए अब हमको इसी तरीके से सभी कोड में अटेच करना है बेल्स को देखिए फ्रेंट्स जहां पर जो हमने कोड छोड दी उसमें अब हम बेल्स को अटेच करेंगे तो यहां पर हमको इंक्रीसिंग ओडर में ही से कट करना है और इसे कट करके इनमें बेल्स को अटेच करना है देखिए हाँ पर हम ये दो मटका बीट्स इसमें अटेच कर रहे हैं आप चाहे तो इसके जग एक मटका बीट्स भी इसमें अटेच करके बैल्स को अटेच का सकते हैं झाल देखिए हाँ आप चाहे तो आप जग एक में अटेच प्राइब हाँ आप बीट्वाइब रहे हैं कि दिखिए हाँ पर हम यह उपर वाली बास्केट में इस तरी कैसे बेल्स कॉटेज कर रहा है और सेम यही तरीके से हम नीचे भी बास्केट को बना लेंगे और इसमें हम देखे जब हम बेल्स कॉटेज करेंगे तो साइड की दो कोटेज के उसे हम कट करके लाइट अगे सेने स्टिक कर देंगे तो ऐसा हमको पूरे ही राउंड में करना है और यह हम नीचे वाली बास्केट में ही यह तरीका यूज करें जिसमें हम एक साइड में बैल्स को अटेज करेंगे फिर उसकी साइड की दो कोड़ हैंगे इसे हम कट करके स्टिक कर देंगे और आप चाहें तो ऐसा उपर वाली ब पर बास्केट में यह तरीका यूज कर रहे हैं यूज आप चाहें तो उपर वाली की यूज थि को अपके भी बास्केटमस को यूज करा रहे है और डीक्रग कन्टी तो फिर वाली बास्केटकोन हो ने बनाया है मेकरम के डबल फ्रूट बास्केट विचुमर बनके तयार हो चुका है चुकि बहुत ही प्यूटिफूल है एक यूनिक डिसाइन है वाची का NEW भी पास्केट जया जरता सिटी समस अब तयदी प्याश्तार हुआ सिम्स के जगए, वाजन EASạo लगा माए बैसकेट तक पने का अटेंगे, वाजने ज realities रखया हे और इसे टीदी बियर रखने में भी यूदे बनाइन, यूज़ कर सकते हैं मनी ब्लांट के या फिर कोई भी फ्लावर के और अपने घर को डेकोरेट कर सकते इस डबल पास्केट विट चुमर से तो फ्रेंड्स आप अपने घर पे इसे जरू पराइए इसे जरू ट्राइ करिये और साथ में यह आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरू लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फेमरली के साथ हमारे इस वीडियो को जरू शेय करिये और साथ में हमारा चैनल में करम आठ करेशन ग्लासेस को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू सो अमाच फोर वोचिंग माय वीडियो ली चारी बाइक करेंलár इस डिसाथ और साथ ही माय थास Kenny अल में हमारे करता ट्यूस्च में माच्राइब को ए jos few उतिसे और हो झाल झाल